नमस्कार विद्यार्थियों, आज की हमारी जो भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएँ हैं उनमें जो परियोजना है वह है दामोदर घाटी परियोजना। दामोदर नदी जो है वह झारखंड राज्य की एक महत्वपूर्ण नदी है, जो इसके पलामू जिले में छोटा नागपुर पठार की 610 मीटर ऊंची पहाड़ियों से निकलकर इस राज्य में 290 किलोमीटर की लंबाई में प्रवाहित होने के बाद में पश्चिमी बंगाल की सीमा में प्रवेश करती है। और पश्चिमी बंगाल में यहाँ पर यह 240 किलोमीटर की यात्रा तय करके कोलकाता से 50 किलोमीटर नीचे हुगली नदी में मिल जाती है। यह नदी वैसे तो अपनी भयंकर बाढ़ों के लिए प्रसिद्ध थी, परंतु इसीलिए इसे झारखंड व पश्चिम बंगाल में शोक की नदी भी कहा जाता था। जमुनिया, बाराकर, कोनार और बोकारो इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। इसकी जो ऊपरी घाटी है वह झारखंड के पलामू, हजारीबाग, रांची, सिंहभूमि तथा संथाल परगनों के जिलों में है और निचली घाटी पश्चिमी बंगाल के बांकुड़ा, बर्धमान, मिदनापुर एवं हावड़ा जिलों में फैली हुई है। अपनी ऊपरी घाटी में वर्षा ऋतु में अत्यधिक वर्षा होने के कारण यह नदी अत्यधिक तीव्र वेग के साथ प्रवाहित होती है और अपने किनारों की मिट्टी को काट कर अपने साथ बहा कर ले जाती है और साथ ही अपनी निचली घाटी में निक्षेपित कर जाती है। इस प्रकार यह नदी अपनी घाटी के लगभग बीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के निवासियों के आर्थिक जनजीवन को पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर देती है। बाढ़ के विकराल रूप और गंभीरता का अनुमान हम इस बात से भी लगा सकते हैं कि सामान्य बाढ़ के समय में भी बर्धमान जिले में रोहिंग्या नामक स्थान के समीप इस नदी का जल प्रवाह लगभग दो लाख पचास हज़ार क्यूसेक तक रहता है। सन 1923 और 1943 के बीच इस नदी में 16 बार भीषण बाढ़ें भी आई हैं। नदी का विध्वंसात्मक कार्यवाही से होने वाले अपार जनधन की हानि को ध्यान में रखते हुए 1948 में भारत सरकार द्वारा दामोदर घाटी निगम की स्थापना की गई और इस निगम का मुख्य उद्देश्य झारखंड और पश्चिम बंगाल के घाटीवर्ती क्षेत्रों का आर्थिक विकास करना था। साथ ही यहाँ के निवासियों के जीवन स्तर को ऊंचा करने के लिए कुछ उद्देश्य भी बनाए गए थे, जैसे बाढ़ पर नियंत्रण, सिंचाई हेतु नहरों का निर्माण करना, आवश्यक जल की आपूर्ति करना, जल विद्युत उत्पन्न करके उद्योगों के लिए शक्ति उपलब्ध करवाना आदि। चौथा है जल परिवहन और नौका परिवहन की सुविधाएं करना, मछली पालन और मत्स्य उद्योगों को प्रोत्साहन देना, वन क्षेत्रों में वृद्धि करना और भूमि क्षरण को नियंत्रित करना। खनिज संपदा की दृष्टि से भी देखें तो दामोदर घाटी क्षेत्र देश का सबसे धनी क्षेत्र है। देश के कुल लोहे के 10 प्रतिशत और कोयले के 90 प्रतिशत और अभ्रक के 70 प्रतिशत और क्रोमाइट के 70 प्रतिशत, मैग्नीज के 10 प्रतिशत भंडार भी इसी क्षेत्र में है।
अब है इस परियोजना का प्रारूप। संपूर्ण परियोजना के अंतर्गत कुल आठ बाँध, एक अवरोधक बाँध और बांधों के निकट जल विद्युत उत्पादन केंद्रों के अतिरिक्त बोकारो, चंद्रपुर, दुर्गापुर में तीन तापीय विद्युत गृह बनाए गए हैं। साथ ही विभिन्न आर्थिक और तकनीकी कारणों की वजह से परियोजनाओं को दो चरणों में पूरा किया गया है। पहले चरण में चार बाँध बनाए गए हैं, तिलैया, कोनार, मैथान, पंचेत पहाड़ी। दुर्गापुर के अवरोधक बाँध में बोकारो, चंद्रपुर, दुर्गापुर और तापीय विद्युत गृह का निर्माण किया गया है। साथ ही जो कुछ तेरह सौ किलोमीटर लंबी विद्युत वितरण करने वाली तार लाइनें खींची गई हैं, उनका कुछ संक्षिप्त विवरण नीचे दिया गया है। सबसे पहला है तिलैया बाँध। यह बाँध झारखंड राज्य के हजारीबाग जिले में दामोदर की सहायक बाराकर नदी पर पूर्वी रेलवे लाइन के कोडरमा स्टेशन से 22 किलोमीटर दक्षिण में बनाया गया है। बाँध द्वारा निर्मित जलाशय में कुल तीन सौ पंचानवे लाख टन घन मीटर जल एकत्रित किया जा सकता है। इसके पास ही एक जल विद्युत शक्ति गृह की उत्पाद स्थापना की गई है, जिसमें कुल तीन इकाइयों में साठ हजार किलोवाट की विद्युत उत्पादित की जाती है। दूसरा है कोनार बाँध। इस बाँध का निर्माण सन 1955 में हजारीबाग जिले में कोनार नदी पर दामोदर के संगम से 25 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में किया गया है और यहाँ पर भी 3.5 किलोमीटर लंबा और उनपचास मीटर ऊंचा एक बाँध द्वारा निर्मित जलाशय में तीन सौ सैंतीस लाख घन मीटर जल एकत्रित किया जाता है, जिसकी क्षमता चालीस हज़ार किलोवाट है। तीसरा है मैथान बाँध। यह बाँध धनबाद जिले में बाराकर नदी पर आसनसोल से 25 किलोमीटर उत्तर में दामोदर नदी के संगम से कुछ ही ऊपर बनाया गया है। इस बाँध की लंबाई 4.4 किलोमीटर तथा ऊंचाई छप्पन मीटर है। इसके द्वारा निर्मित जलाशय की जल संग्रहण क्षमता तेरह सौ सत्तावन लाख घन मीटर है। यह बाँध प्रमुख रूप से बाढ़ नियंत्रण हेतु बनाया गया है। बाँध के निकट ही साठ हजार किलोवाट क्षमता वाला एक जल विद्युत गृह निर्माण किया गया है। चौथा है पंचेत पहाड़ी बाँध। यह बाँध उपरोक्त तीनों बांधों से बड़ा है और इसका प्रमुख उद्देश्य बाढ़ की रोकथाम करना है। यह बाँध झारखंड में धनबाद और पश्चिम बंगाल में पुरुलिया जिले की सीमा पर दामोदर तथा बाराकर नदियों के संगम से 50 किलोमीटर ऊपर दामोदर नदी पर बनाया गया है। यह ढाई किलोमीटर लंबा और 45 मीटर ऊंचा है। इससे निर्मित जलाशय की जल क्षमता जो है वह चौदह सौ सत्तानवे लाख घन मीटर है। बाँध के निकट ही एक चालीस हज़ार किलोवाट क्षमता वाला जल विद्युत गृह भी स्थापित किया गया है। पांचवा है दुर्गापुर अवरोध बाँध। सन 1955 में दुर्गापुर के निकट दामोदर नदी पर एक अवरोधक बाँध बनाया गया है, जो लगभग एक किलोमीटर लंबा और 12 मीटर ऊंचा है। इस बाँध के दाहिने और बाहिने और क्रमशः चौंसठ किलोमीटर और एक सौ सैंतीस किलोमीटर लंबी दो लहरें नहरें निकाली गई हैं।
छठा है बोकारो तापीय विद्युत गृह। सन 1955 में हजारीबाग जिले में बोकारो नामक स्थान पर 150 मेगावाट क्षमता वाला एक तापीय विद्युत गृह स्थापित किया गया है। सन उन्नीस सौ सड़सठ में यहाँ पिचहत्तर मेगावाट विद्युत क्षमता की एक इकाई की स्थापना की गई है। इसके निर्माण पर 200 लाख रुपए व्यय हुए हैं। सातवां है चंद्रपुर तापीय विद्युत गृह। यह विद्युत गृह हजारीबाग जिले में कलकत्ता से 306 किलोमीटर की दूरी पर चंद्रपुर नामक स्थान पर स्थापित किया गया है। यहाँ 104 मेगावाट प्रति इकाई की क्षमता वाली तीन इकाइयाँ लगाई गई है। आठवां है दुर्गापुर तापीय विद्युत गृह। दुर्गापुर तापीय विद्युत गृह में वर्धमान जिले में कोलकाता से एक सौ इकसठ किलोमीटर की दूरी पर उंगरिया रेलवे स्टेशन के निकट दुर्गापुर नामक स्थान पर स्थापित किया गया है और यहाँ पर उन्नीस सौ इकसठ में 150 मेगावाट विद्युत शक्ति स्थापित की गई थी। दूसरे चरण में के अंतर्गत निम्नलिखित बांधों का निर्माण किया गया है। अय्यर बांध, यह बांध दामोदर नदी पर बनाया गया है। बांध के निकट ही पैंतालीस हजार किलोवाट विद्युत क्षमता वाला एक विद्युत गृह भी स्थापित किया गया है। दसवां है बरमो बांध। यह बांध भी दामोदर नदी पर बनाया गया है। इस पर क्रमशः अट्ठाईस हजार किलोवाट जल शक्ति वाला तथा एक लाख किलोवाट तापीय विद्युत शक्ति उत्पन्न करने वाला विद्युत उत्पादक इकाइयाँ स्थापित की गई हैं। ग्यारहवा है बाल पहाड़ी बांध। यह बांध बाराकर नदी पर गिरिडीह के दक्षिण पूर्व में बनाया गया था। इस पर बीस हजार किलोवाट क्षमता का एक विद्युत गृह भी स्थापित किया गया है। बारहवा है बोकारो बांध। यह बांध बोकारो नदी पर बनाया गया है तथा इसके निकट ही एक विद्युत गृह भी स्थापित किया गया है। अब ये जो परियोजना है, इस परियोजना के कई लाभ भी हुए हैं। इस नदी घाटी परियोजना के क्रियान्वयन में घाटीवर्ती और इसके निकटवर्ती क्षेत्रों को निम्नलिखित लाभ प्राप्त हुए हैं। पहला है दामोदर और उसकी सहायक नदियों से आने वाली बाढ़ों को बड़ी सीमा तक नियंत्रित कर लिया गया है। दूसरा है नदियों पर बनाए गए बांधों से निर्मित कृत्रिम जलाशयों में संग्रहित जल से लगभग सवा पाँच सॉरी पाँच पॉइंट पंद्रह लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध हो हो सकी है, जिसकी वजह से फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई है। तीसरा है दामोदर नदी की निचली घाटी में लगभग 2000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र की जल विकास निकास व्यवस्था में सुधार संभव हो सका है। चौथा है जल निष्कासन से यहाँ के निवासियों को मलेरिया आदि रोगों से छुटकारा प्राप्त हो सका है। कोलकाता तथा पश्चिम बंगाल के कोयला क्षेत्रों के मध्य नौगम्य नहर का निर्माण होने से आंतरिक जल परिवहन की सुविधाएँ प्राप्त हुई है, जिससे रानीगंज, झरिया, बोकारो, कर्णपुर आदि में स्थित कोयला क्षेत्रों का विकास संभव हो सका है। छठा है इस परियोजना के अंतर्गत स्थापित किए गए विद्युत गृहों से देश की लगभग 10 प्रतिशत विद्युत शक्ति का उत्पादन होता है। विद्युत उत्पादन क्षमता 2.6 लाख किलोवाट है। बांधों से निर्मित जलाशयों में मछली पालन उद्योग का विकास किया गया है। पर्यटन एवं मनोरंजन की सुविधाएँ भी प्राप्त हुई है।
परियोजना ने इस राज्यों को, इन राज्यों को औद्योगिक विकास का आधार प्रदान किया है। कुल मिलाकर ये जो परियोजना है, जिसे दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता था, वह अब एक अच्छे रूप में कार्य कर रही है, जिससे यहाँ की फ़सलों को, यहाँ के जनजीवन को बहुत ही लाभ हुआ है। तो ये तो था विद्यार्थियों दामोदर घाटी परियोजना का विवरण। धन्यवाद विद्यार्थियों।